Hello friends, data communication network के लेक्चर नंबर 19 में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे डेटा लिंक लेयर से संबंधित है और आज का टॉपिक है हमारा फ्लो कंट्रोल। फ्लो कंट्रोल कहने का मतलब है कि जब हमारा फ्रेम तैयार हो गया और हमें सोर्स और डेस्टिनेशन भी पता हो गई, क्योंकि नोड टू नोड ट्रांसफ़र करना है, एक सिस्टम से जितने भी नोड जुड़े होंगे उसमें से किसी एक नोड के लिए हम डेटा भेजेंगे। और जब किसी नोड के लिए जब डेटा हम ट्रांसमिट करना चाहते हैं तो सेंडर और रिसीवर के बीच में क्या एग्रीमेंट होना चाहिए, कैसे डेटा का ट्रांसमिशन होना चाहिए, एरर होने की भी संभावना है। तो इसमें देखिए फ्लो कंट्रोल के बोलता है कि when a data frame is sent from one host to another over a single medium, स्वाभाविक है एक ही केबल होगा, चाहे वायरलेस हो वायर्ड मीडिया हो, हमारे पास तो केबल फिजिकल केबल एक ही है। It is required that the sender and receiver should work at the same speed. सबसे पहला रिक्वायरमेंट है इनका कि सेंडर और रिसीवर के बीच में जो डेटा का ट्रांसमिशन होगा इसकी स्पीड दोनों ही डिवाइस के लिए, भले ही वो दो डिवाइस अलग-अलग टाइम के बने हों, हाई और लो स्पीड डिवाइस हों, तो कंप्यूटर की ही हम बात कर लें, अगर पी फोर है और आई थ्री प्रोसेसर है तो नया कंप्यूटर है तो स्पीड हाई होगी उनकी प्रोसेसिंग, इनकी प्रोसेसिंग हाई है। लेकिन जब ट्रांसमिशन की बात होगी तो वहाँ पर स्पीड सेम होनी चाहिए। वहाँ पर स्पीड को पहले हम सिंक्रोनाइज करेंगे, दोनों के बीच एग्रीमेंट होगा कि भाई हम इसी स्पीड से डेटा भेजेंगे और आप उसको रिसीव करेंगे, ताकि स्पीड मिसमैच का कोई समस्या ना हो। तो ये बात हो गई। अब उसके बाद जो डेटा भेजने का टेक्निक है, सबसे सिंपल तरीका है stop and wait. Stop and wait जो टेक्निक है ये क्या कहता है, जरा सा देखा जाए कि हमने डेटा यहाँ से भेजा, वो डेटा हमारे पास वापस आया, डेटा वापस नहीं आएगा एक्चुअल में। हम इसको ऐसे नहीं बना करके आप चाहें तो इसको डॉटेड लाइन से दिखा दें। ये है हमारा डेटा, जिसको आप फ्रेम भी बोल सकते हैं, और यहाँ पर हमारे पास है एक्नॉलेजमेंट। अब एक टाइम आउट सेट करने की बात होगी। टाइम आउट मतलब ये वो टाइम है जिस जितने समय में सेंडर से डेटा चल के रिसीवर तक गया और रिसीवर फिर उस डेटा का एक्नॉलेजमेंट भेजा और वापस हमारे पास आ गया एक्नॉलेजमेंट। यही है टाइम आउट पीरियड, जिसमें सेंडर को पता है कि जब भी हम डेटा भेजेंगे तो एक निश्चित टाइम में, अब ये टाइम आउट को, टाइम लाइन को आप इस तरह से कर सकते हैं कि यहाँ जीरो से स्टार्ट हुआ, यहाँ वन हुआ, यहाँ टू हुआ, यहाँ थ्री हुआ एंड सो ऑन, इस तरह से बढ़ता रहेगा।
अब जीरो से वन में ये जो टाइम लाइन है, इस टाइम तक उनको चला भी जाना है और वापस भी आ जाना है। अगर हम यहाँ मिली सेकेंड की बात करें, time in milli second, milli second तो बहुत ज़्यादा समय है, माइक्रो सेकेंड होना चाहिए, लेकिन समझने के लिए अगर हम मिली सेकेंड में बात करें तो एक मिली सेकेंड में इनका टाइम आउट पीरियड रखा गया। क्यों रखा गया? कि हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि सेंडर से रिसीवर तक जाने में वन बाई टू मतलब हाफ मिली सेकेंड का समय लग रहा है, एक्नॉलेजमेंट में, में भी उतना ही समय लगेगा। या हो सकता है यहाँ रिसीव होने के बाद वो तब उसको एक्नॉलेज करें, वहाँ डिले भी कुछ हो। अभी डिले की बात हम नहीं मान रहे हैं, हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि यहाँ कोई डिले नहीं है, लेकिन डिले हो सकता है, वो भी इंक्लूड किया जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक आने में अगर वन मिली सेकेंड का समय इनको लगता है तो ये हमारा टाइम आउट पीरियड हुआ। सेंडर को पता है कि जब भी डेटा हम भेजेंगे वन मिली सेकेंड के बाद उसका एक्नॉलेजमेंट आ जाएगा। फिर हम दूसरा फ्रेम भेजेंगे, इसको इस तरह से भेजा जाए, अब फिर उनका एक्नॉलेजमेंट आएगा। फिर हम तीसरा फ्रेम भेजेंगे, फिर उनका एक्नॉलेजमेंट आएगा। और ये फ्रेम टू है, ये फ्रेम थ्री है, और ये है ए सी के टू, ए सी के थ्री। हर फ्रेम के लिए एक्नॉलेजमेंट है, ये फ्रेम वन है, एक्नॉलेजमेंट भी वन है। तो हम ऐसा मान के चलें कि जितने भी हमारे पास फ्रेम होंगे हर एक मिली सेकेंड पर वो हम भेजेंगे, उसका एक्नॉलेजमेंट आएगा, फिर से हम भेजेंगे, और इस तरह से हमारा डेटा का ट्रांसमिशन संभव होगा। और ये सबसे सिंपल है stop and wait. Stop and wait technique का मतलब ही है कि आप डेटा भेजिए, फिर स्टॉप कीजिए, वेट कीजिए, और टाइम आउट पीरियड तक एक्नॉलेजमेंट आ जाए तो फिर से आप भेजिए। अगर कुछ एरर हो तो, एरर हो तो फिर क्या करना होगा हमको, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर F2 नहीं भेज करके फिर से हम F1 भेजेंगे। अगर एरर क्रिएट होता है, यहाँ से कोई मैसेज नहीं आता उस टाइम आउट में, तो हम ये मान के चलेंगे कि हमारे पास एक्नॉलेजमेंट नहीं आया, इसका मतलब डेटा पहुँचा या नहीं पहुँचा हमको तो पता नहीं चलेगा। हो सकता है डेटा रास्ते में क्रॉस कोलैप्स कर गया हो किसी तरह के कोलिजन के कारण, या एक्नॉलेजमेंट रास्ते में भटक गया है, तो हमें तो पता नहीं चलेगा कि हमारा डेटा वहाँ गया कि नहीं। तो फिर से हम एक उसी फ्रेम को भेजेंगे जो फ्रेम हमने भेजा है, और जब तक एक्नॉलेजमेंट नहीं आएगा तब तक दूसरा फ्रेम हम नहीं भेजने वाले हैं। इसका मतलब है कि जितना फ्रेम उतना साइकिल, हर फ्रेम साइकिल में एक फ्रेम भेज रहे हैं और उनका एक्नॉलेजमेंट ले रहे हैं, फिर से भेज रहे हैं, फिर से एक्नॉलेजमेंट ले रहे हैं। ये सबसे सिंपल तरीका है स्टॉप एंड वेट। ये बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर दो बातें होंगी कि इस कम्युनिकेशन में अगर आप देखें तो एक तो हुआ ट्रांसमिशन, दूसरा एरर डिटेक्शन, और एरर के अगेंस्ट एक्नॉलेजमेंट, एक्नॉलेजमेंट आएगा। तो एरर डिटेक्शन के क्या टेक्निक है, इस पर पिछले लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कशन किया है। उनकी अपनी प्रॉपर्टी है, उस हिसाब से वो चेक करेंगे, चेक करके इनको मैसेज देंगे कि ठीक है आपका फ्रेम पहुंच गया। लेकिन आप सोचिए कि इसमें डिले कितना हो रहा है। हम तीन मिली सेकेंड तक अगर वन एम बी का कोई फाइल हो तो कितना समय लग जाएगा। तो हुआ कि नहीं, ये टेक्निक ठीक नहीं है, इसमें कुछ मॉडिफिकेशन किया जाए। और मॉडिफिकेशन के लिए अब हम क्या करेंगे, तो हमने इन दोनों के बीच एग्रीमेंट बनाया। नेक्स्ट जो हमारा टेक्निक है इसके विषय में बात करें तो हुआ कि ऐसा जब हम यहाँ टाइम स्पीड लिमिट कर ही चुके हैं, हमारा डेटा वहाँ से आएगा, तो क्यों नहीं एक विंडो बना दिया जाए। ये टाइम आउट की जो बात है, टाइम आउट से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि एक विंडो हम बना दें, जो जो विंडो का साइज़ रिसीवर ट्रांसमीटर दोनों के पास एक साथ हो, और हम डेटा का मैसेज एक साथ एक नहीं बल्कि अलग-अलग डेटा भेजेंगे, अलग-अलग डेटा भेजेंगे और इस कंप्लीट विंडो के पहुंचने के बाद हम उनका एक्नॉलेजमेंट की बात करेंगे। ये लगातार हमारा डेटा जा, चलता जाएगा। डेटा की बात अगर हम करें तो ये लगातार मूव करेगा। इसको बेहतर है कि हम इसको बना दें रेड से, और रेड से देखिए डेटा लगातार जा रहा है। अब इस तरह से देखिए कि जितने टाइम आउट में हम पहले सिंगल फ्रेम भेजते थे, अब तो तीन तीन फ्रेम भेज रहे हैं। अगर तीन फ्रेम का हमारे पास साइज है तो, या हो सकता है हम चार फ्रेम भेज दें, कोई दिक्कत नहीं है। और हर फ्रेम के अगेंस्ट हम एक्नॉलेजमेंट आते रहेगा।
अब ये हमारा फ्रेम F1, F2 इस तरह से चलेगा, F1, F2, F3, F4 and so on. तो sliding window एक्चुअल में एक निश्चित विंडो साइज फिक्स करता है जिसमें एक साथ हम पांच फ्रेम, चार फ्रेम हम भेज सकते हैं। इसी को हम बोलते हैं विंडो साइज। तो विंडो साइज से फ़ायदा क्या होगा कि जितने देर में हम एक फ्रेम भेजते थे उसका एक्नॉलेजमेंट आता तब तक तो हम चार फ्रेम भेज दिए। अब चार फ्रेम जब हमने भेजा तो स्वाभाविक स्पीड बढ़ गई, लेकिन रिस्क भी बढ़ गया। अब रिस्क बढ़ने का मतलब है कि अब हमारे पास दो अलग-अलग तरीके ढूंढने होंगे, और कैसे होगा जरा सा देखिए कि मान लेते हैं हमारा F1 का एक्नॉलेजमेंट आ गया, F2 का एक्नॉलेजमेंट आ गया, लेकिन F3 का एक्नॉलेजमेंट नहीं आया। अब इसको इस तरह से देखिए, अब F3 तो हमने भेज दिया था पहले, लेकिन F3 का एक्नॉलेजमेंट नहीं आया। ये जो एक्नॉलेजमेंट लाइन है ये हमारे पास नहीं पहुंचा, नहीं पहुंचा, लेकिन तब तक तो हम बहुत सारा फ्रेम भेज चुके थे। ये है हमारा थर्ड फ्रेम यहाँ पर, और इसका एक्नॉलेजमेंट नहीं आया, लेकिन जब तक एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तब तक तो फोर फाइव सिक्स भी हम भेज चुके थे। बात समझ में आ रही है? लेकिन अब हमारे पास क्या तरीका है, अब हम क्या करें, हमें कैसे पत-, पता चलेगा कि फोर, फोर का तो अभी आया भी नहीं है, फोर फाइव सिक्स, तो इसको हम बोलते हैं go back N. अगली जो पॉलिसी है sliding window में वो है go back N. इसमें अब थ्री के बाद जितने भी फ्रेम हैं, थ्री तो कैंसिल हो ही गया, इन सबको कैंसिल किए और यहाँ पर फिर से हम F three, F four, F five को भेजा। तो हो सकता है इस बार एफ थ्री को हम मिल जाए, एफ फोर का एक्नॉलेजमेंट नहीं आया। एफ आर फोर हमने पहले भी भेजा था, उसको कैंसिल किया, क्योंकि go back N का मतलब होता है कि जहां भी एक्नॉलेजमेंट अगर थर्ड का नहीं मिला तो रीट्रांसमिट कीजिए आप थर्ड ऑनवर्ड। थर्ड ही नहीं मिला तो हमको फोर फाइव सिक्स आप भेज दिए, उसका कोई मतलब नहीं, उसको आपको हम डिस्कार्ड कर देंगे। ह-, अगर आप दोबारा हम भेजेंगे तो हम थ्री के बाद फिर से इस विंडो को अब यहाँ हम शिफ्ट करेंगे।
दो का तो ट्रांसमिशन हो गया सही से, लेकिन इस विंडो को हमने थोड़ा शिफ्ट किया, फिर से थ्री से शुरू किया। अगर एक्नॉलेजमेंट आते जा रहा था हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम लगातार विंडो को शिफ्ट करते रहेंगे, डेटा भेजते रहेंगे, और जहाँ भी कोई एक्नॉलेजमेंट मिस करता है फिर से हम विंडो को थोड़ा शिफ्ट करेंगे और वहाँ के बाद फिर से रीट्रांसमिशन शुरू करेंगे। तो इसको बोलते हैं गो बैक एन, क्योंकि मान लेते हैं थर्ड का रिस्पॉन्स नहीं मिला कि थर्ड आते तक तो हम थर्ड फोर थ्री फोर फाइव सिक्स भेज चुके थे, लेकिन अब ये, ये नहीं मिला तो फिर से हम विंडो को शिफ्ट करेंगे कि नहीं फिर से थ्री फोर फाइव सिक्स भेजिए। इसको हम बोलते हैं गो बैक एन। और नेक्स्ट है selective repeat. Go back N में क्या हुआ, समस्या महसूस हुई हमको। क्या समस्या है कि भाई आपने थ्री का एक्नॉलेजमेंट नहीं मिला, लेकिन फोर तो हमारे पास सही सलामत आया, फिफ्थ आया, लेकिन इसको भी कैंसिल कर दिया आपने। बेहतर तरीका था कि इसके बाद हमने selective repeat की बात की, नहीं अगर थ्री का नहीं आया, फोर हमारा चला गया, फाइव चला गया, तो यहाँ थ्री, थ्री को हम भेज रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ एफ फाइव भेज चुके हैं तो इसके बाद F six, F seven, F eight, इस तरह से हम डेटा ट्रांसमिट करते जाएंगे। अगर सिक्स का नहीं आया तो जिसका नहीं आया सिर्फ उसी को selective रिपीट, मतलब रिपीट हम करेंगे लेकिन केवल उसी फ्रेम को रिपीट करेंगे जिस फ्रेम का एक्नॉलेजमेंट नहीं आया है। अब एक बात और समस्या है कि ऐसा भी तो हो सकता है कि एफ थ्री तो यहाँ मिला ठीक, इसके एक्नॉलेजमेंट में प्रॉब्लम हुई है और हमने फिर से एफ थ्री भेज दिया, तो एफ थ्री की कॉपी यहाँ भी है, एफ थ्री की कॉपी यहाँ भी आ गई, क्योंकि ये तो पहुँच चुका था, इसने एक्नॉलेजमेंट भेजा, हमारे पास एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तो हम फिर से भेज दिए। आज तब तक यहाँ F four, F five, then F six, F seven, इस तरह से डेटा ट्रांसमिट होके आ रहा है। तो यहाँ पर अब अलग से इनकी सॉर्टिंग की प्रक्रिया होगी, डुप्लीकेट जो डेटा आ गया उसको डिस्कार्ड करना होगा। तो इसके लिए भी एल्गोरिदम बनाना पड़ेगा कि अगर दो कोई भी फ्रेम अगर डुप्लीकेट फॉर्म में आ जाए तो उनको डिस्कार्ड करना होगा, फाइल के पार्ट तो नहीं रह सकते हैं, एक ही रहेगा। तो यहाँ पर सबसे सिंपल है स्टॉप एंड वेट। फिर स्टॉप एंड वेट को ही इम्प्रूव करके हमने sliding window बनाया, जैसे एक, एक विंडो का साइज फिक्स किया जिसमें डेटा ट्रांसमिशन होगा। और डेटा ट्रांसमिशन जब विंडो साइज से हम करने लगे तो गो बैक एन का अगर एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तो सीधे जहाँ पे नहीं आया उसके बाद से रिपीट करते हैं। selective रिपीट सबसे बेस्ट तरीका है जिसमें हम जो ट्रांसमिट कर चुके हैं वो उसको रिपीट सबको नहीं करेंगे, सिर्फ उसी फ्रेम को रिपीट करेंगे जिसके लिए एक्नॉलेजमेंट हमारे पास नहीं आया है। अब एक्नॉलेजमेंट नहीं आने का क्या कारण है हमें नहीं पता, लेकिन अगर हमारा फ्रेम दूसरे साइड में रिसीव हुआ है, एक्नॉलेजमेंट रास्ते में भूल गया, तो जब हम भेजेंगे तो यहाँ डुप्लीकेट वैल्यू आने की संभावना है। उसमें तो ऐसी संभावना नहीं थी, वहाँ तो जहाँ भी हुआ उसको डिस्कार्ड कर दिए, बोले कि नहीं एफ थ्री फिर से जा रहा है, उसके बाद का सब चीज़ खत्म हटा दीजिए। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, तो बीच बीच में जो भी फ्रेम का एक्नॉलेजमेंट आने में दिक्कत है उनको हम दोबारा भेजेंगे ताकि हमारा इंफॉर्मेशन सही ढंग से सेंडर से रिसीवर के बीच जा सके। इसमें सबसे पहला काम हमको करना है कि सिंक्रोनाइजेशन करना है स्पीड के मामले में, टाइम फ्रेम के मामले में टाइम आउट का सिंक्रोनाइजेशन होना चाहिए। जब स्पीड सिंक्रोनाइज हो गया तो टाइम आउट अपने आप सिंक्रोनाइज हो जाएगा। और इसके आधार पर डेटा ट्रांसमिशन और रिसेप्शन का जो कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को हम आसानी से भेजते हैं। और ये चारों ही पॉइंट को आपको याद रखना है, stop and wait, sliding window, go back N और selective रिपीट। तो ये चार अलग-अलग तरीके हैं, चार क्या तीन ही तरीका हो गया। विंडो, sliding window तो साइज फिक्स करता है ताकि कितने फ्रेम हम एक साथ भेज सके अगर कंबाइंड फॉर्म में भेजना चाहें तो। तो स्टॉप एंड वेट में तो कुछ था ही नहीं, एक फ्रेम भेजा, एक फ्रेम वेट किया, आया तो ठीक है, नहीं टाइम आउट के बाद फिर से उसको भेजा, जब तक उसका एक्नॉलेजमेंट नहीं आएगा तो दूसरा हम भेजेंगे ही नहीं। लेकिन यहाँ पर है कि मल्टीपल फ्रेम भेजने की बात है तो sliding window का साइज होगा कि एक बार में हम दस फ्रेम भेजेंगे, क्योंकि उसी आधार पर हमको पता चल जाएगा कि कितने फ्रेम आएंगे, कितनी जल्दी जल्दी हम भेज सकते हैं। और उसके बाद जब हमारे पास एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तो दो तरीका है, या तो हम जहाँ से एक्नॉलेजमेंट नहीं आया वहीं से शुरू करके फिर से रीट्रांसमीटर किए सारे फ्रेम को, या फिर किस सेलेक्ट पिक एंड चूज वाली बात है कि जिसका एक्नॉलेजमेंट नहीं आया सिर्फ उसको हम रीट्रांसमिट करेंगे, बाकी सबको हम रिसीव करते चले जाएंगे। तो इसमें हमारी स्पीड भी बढ़ गई, ट्रांसमिशन भी आसान हो गया और फास्ट ट्रांसमिशन होने लगा। तो आज के डेट में हमारे पास तो फास्ट ट्रांसमिशन का ही ज़माना है, तो फास्ट ट्रांसमिशन के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपके पास selective रिपीट। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।